Good morning friends, आपके अपने यूट्यूब चैनल Always Study में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज है बीस सितंबर और बीस सितंबर के जितने भी इंपॉर्टेंट current affair के क्वेश्चन बन सकते हैं वे आपके वीडियो में डिस्कस किए गए हैं। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर, ये सारी चीज़ें आप ज़रूर से कर दीजिए। आपको जो वीडियो इस चैनल पे मिलते हैं तो हर कंपटीशन एग्जाम के लिए जो है यूज़फुल वीडियो होगा, ठीक है। इसको ध्यान में रखते हुए आपको करंट अफेयर और शाम का वीडियो जो बना के दिया जाता है वो आपको जो है हमेशा जो है किसी भी एग्ज़ाम में आपको देखने को क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है। चलिए हम लोग बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। हमारा क्वेश्चन है, वह देश वह देश किसने हाल ही में चीन से कपास बाल संबंधी उत्पादों, कंप्यूटर घटकों और कुछ वस्त्रों सहित आठ चीनी वस्तुओं पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो है अमेरिका। अमेरिका ने ये प्रतिबंध लगाया है, ठीक है। आपने देखा होगा कि जब से कोविड नाइन्टीन का ये जो कहर चल रहा है, ये महामारी फैली, ये दावा किया गया कि चीन के ही जरिए से फैला और सच्चाई यही थी कि चीन के ही लैबों से ये वायरस फैला। तब से जो है चीन के खिलाफ जो गुस्सा है, हर देश, पूरा विश्व जो है चीन के खिलाफ एकजुटता दिखा रहा है, ठीक है। तो अमेरिका ने जो है चीन के इन उत्पादों का जो है बहिष्कार किया है, प्रतिबंध लगाया है, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, विश्व रोगी सुरक्षा दिवस किस दिन मनाया जाता है? सत्रह सितंबर को। सत्रह सितंबर को जो है विश्व रोगी सुरक्षा दिवस मनाया गया है, ठीक है। सत्रह सितंबर को विश्व रोगी सुरक्षा दिवस मनाया जाता है, ठीक। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में किस राज्य में कोची किस राज्य में कोची रेल कोची रेल महासेतु के साथ यात्री सुविधाओं से संबंधित रेल की बारह परियोजनाओं का उद्घाटन किया है? तो है बिहार। बिहार में अभी जो है बहुत जल्द चुनाव होने वाले हैं, ठीक है। तो बिहार में जो है इतनी परियोजनाएं, इतने अच्छे अच्छे जो है योजनाएं चलाई जा रही हैं, सरकार चला रही है चुनाव को देखते हुए भी और जो है उस राज्य के विकास के लिए भी, तो ठीक है। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में किस राज्य में कोची रेल महासेतु के साथ यात्री सुविधाओं के लिए संबंधित यात्री सुविधाओं से संबंधित रेल की बारह परियोजनाओं का उद्घाटन किया? तो वो है बिहार, ठीक है। बिहार में जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इन योजनाओं का उद्घाटन किया है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, वह देश जो वह देश जो जिबूती जिबूती आचार संहिता का पर्यवेक्षक बन गया है? तो वह है भारत। भारत जो है आचार संहिता का पर्यवेक्षक बन गया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला अगला क्वेश्चन है, किस देश को संयुक्त राष्ट्र महिला स्थिति आयोग सी ए एस डब्ल्यू का सदस्य चुना गया? तो भारत को जो है ये सदस्यता में चुना गया है, भारत को। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, उद्योग उद्योग संवर्धन उद्योग उद्योग संवर्धन एवं आंतरिक व्यापार विभाग D P I I T ने रक्षा क्षेत्र में विदेशी कंपनियों के निवेश को उनचास प्रतिशत से बढ़ाकर कितने प्रतिशत कर दिया है? तो चौहत्तर परसेंट जो है कर दिया गया है, सेवेंटी फोर प्रतिशत कर दिया गया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में हाल ही में फीफा की तरह से जारी ताज़ा रैंकिंग में किस देश ने प्रथम स्थान प्राप्त किया है? बेल्जियम। ठीक है, बेल्जियम जो है ये प्रथम स्थान प्राप्त किया है। फीफा की तरफ से जारी ताज़ा रैंकिंग में किस देश ने प्रथम स्थान प्राप्त किया है? तो वह है बेल्जियम। ठीक है, बेल्जियम ने ये प्रथम स्थान प्राप्त किया है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस प्रसिद्ध फैशन डिजाइनर का तिरसठ वर्ष की उम्र में निधन हो गया? तो है सरवरी सरवरी दत्ता। सरवरी दत्ता जी का जो है तिरसठ वर्ष की उम्र में निधन हो गया। ये एक प्रसिद्ध फैशन डिजाइनर थे। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, विश्व बैंक विश्व बैंक के ताज़ा वार्षिक ह्यूमन कैपिटल कैपिटल इंडेक्स दो हज़ार बीस में दो हज़ार बीस में किस देश को एक सौ सोलहवां स्थान मिला है? तो वह है भारत। भारत को जो है विश्व बैंक के ताज़ा वार्षिक ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स दो हज़ार बीस में भारत को एक सौ सोलहवां स्थान प्राप्त हुआ है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, online poker online poker platform nine stick nine stick ने किस क्रिकेटर को अपना नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो वह है सुरेश रैना। सुरेश रैना जी को नया जो है नाइन स्टिक ने अपना नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। ठीक है, यहाँ पे वीडियो समाप्त होता है। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.